अस्सलामुअलैकुम। गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है और सब कुछ ना कुछ ठंडा और रिफ़्रेशिंग पीना चाहते हैं, तो बस ठंडी ठंडी और तरोताज़ा करने वाली आज मैं आपके साथ एक बहुत ही नहीं एक नहीं बल्कि दो बहुत ही फ़ायदेमंद और झटपट बन जाने वाली ऐसी रेसिपीज़ शेयर करूंगी जिसे आप एक बार बनाएं पूरी गर्मियां फ़ायदा उठाएं। ऐसी गर्मियों की रिफ़्रेशिंग रेसिपी जिसका सिर्फ एक गिलास देगा आपको इंस्टेंट ठंडक और एनर्जी। ये रेसिपी ना सिर्फ आपके जिस्म को ठंडक देगी बल्कि आपको और आपके बच्चों को बचाएगी लू लगने से, गर्मियों में होने वाली थकन और कमज़ोरी से। ये हेल्दी रेसिपी पूरी फैमिली के लिए है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं रेसिपी को, लेकिन उससे पहले एक हदीस देख लेते हैं। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, उसका नाम है Aam Panna. उसके अलावा हम उसी के पॉप्सिकल्स भी बनाएंगे, कैसे बनाएंगे सब इसी रेसिपी में जानेंगे। लेकिन उससे पहले क्या करना है, आपने बहुत ही कच्ची ग्रीन ग्रीन केरियाँ लेनी है, उसको पील कर देना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, पील करने से क्या होता है ना कि इसका छिलका भी मैं आपको दिखाती हूँ। देखें पूरा छिलका आता है इसका, लेकिन अगर आप इसको बॉयल करेंगे तो छिलके में थोड़ा सा पल्प लगा रह जाता है केरी का। तो यहाँ हम इसको साइड कर लेते हैं, हमारी छुरी को ले आते हैं और उससे क्या करते हैं, इसको रफली सा चॉप कर लेते हैं। बिल्कुल रफली चॉप करना है, फाइन चॉप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए इसकी जो गुठलियाँ हैं वो आपने साइड कर देनी है। अगर आप इसको बॉयल करना चाहें तो केरी को बॉयल आप छिलके समेत कर सकते हैं, लेकिन उसके छिलके में बहुत सारा पल्प लगा रह जाता है और साथ ही गुठलियों में भी। इस तरह से अगर आप छील लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा केरी आपकी बच जाएगी ज़ाया होने से। तो इसको हमने इस तरह से चॉप कर लिया है। एक बर्तन में हमारी ये जो केरी है चॉप की हुई वो डालेंगे। उसके अलावा हम इसके साथ ही पानी डालेंगे बिल्कुल कम। बाकी इंग्रेडिएंट्स क्वांटिटी आपको साइड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको मेंशन कर दूंगी। अच्छा, आप लो फ्लेम इसकी रखनी है। लो फ्लेम पे इसको कवर करके तकरीबन आपने पकाना है इसको 5 से 10 मिनट। 5 से 10 मिनट में इसकी हालत कुछ इस तरह की हो जाएगी, केरी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। उसको हमने क्या करना है, ब्लेंडर जार में डालना है और इसके साथ ही हमने डालनी है फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ। ये मैंने तकरीबन 1 कप जितना पुदीना लिया है और इसको धो के आप इसमें डाल लें। साथ ही इसमें डाला नमक, पिसा हुआ Zeera powder, मतलब Zeera powder पिसा हुआ ही होता है। उसके अलावा पिसी हुई काली मिर्च और Kala Namak, और साथ ही इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर। अगर आपको पसंद है तो आप डालें, वरना इसको स्किप कर दें। इसको ब्लेंड कर लेंगे, अच्छा सा इसकी चटनी जैसी बन जाएगी। इसकी चटनी ही हमने बनानी है इस चटनी को, लेकिन हमने मीठा करना है। ये खट्टी तो हो चुकी है। अब हमने क्या करना है कि एक बर्तन लेना है, उसमें चीनी डालेंगे। चीनी के साथ हमने पानी डालना है। जितनी मैंने चीनी ली है सेम उतना ही मैंने पानी लिया है। अच्छा, एक तार वाला आपने शीरा नहीं बनाना, बस इतना इसको पकाना है कि पानी में चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, बस इतना ही हमने इसको पकाना है, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, मिर्ची, मसाले, चीनी ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर पानी में चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो चुकी है। ये जो हमारी खट्टी सी चटनी हमने केरी की बना के रखी है सिंपल, बस अब हम इसको बिना तार वाले शीरे में डाल देंगे और इसको मीडियम लो फ्लेम पे इसको पकाना है। हाई फ्लेम नहीं करनी, मीडियम लो फ्लेम पे इसको पकाना है। इतना पकाना है कि ये थोड़ा सा ठीक हो जाए। अभी ये बहुत ही लिक्विड है, इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको अभी चेक करवाती हूँ। ये देखें कितना लिक्विड सा है ये।
ये अभी थोड़ा थिक हो जाएगा, इतना हमने इसको पकाना है। अगर आप ग्रीन फूड कलर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको पसंद है और आपके पास है तो डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको इतना पकाया है कि ये थोड़ा थिक हो गया, इसका कलर भी चेंज हो गया, इसकी थिकनेस आप देख लें कितनी है, बस इतना ही थिक रखना है, इससे ज़्यादा हमने इसको थिक नहीं रखना। मैं अभी आपको फिंगर में इसका टेक्सचर आपको चेक करवाती हूँ। तकरीबन ऑलमोस्ट एक तार वाला जितना ही इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है, लेकिन पूरा एक तार नहीं बनेगा। ये देखिए मैं आपको चेक करवा रही हूँ, बिल्कुल एक तार नहीं बना, लेकिन थोड़ा सी कंसिस्टेंसी इसकी एक तार जैसी हो चुकी है। बस इतना ही इसको पकाना है, इसको ठंडा होने देंगे। ये हमारा Aam Panna concentrate या फिर स्क्वैश बिल्कुल रेडी है। देखिए इसके बीच में मैं फिंगर से लाइन ड्रॉ कर रही हूँ इसके ठंडा होने के बाद, तो ये देखिए लाइंस आपस में मिल नहीं रही, मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब आप कोई भी जार ले लें या फिर बोतल ले लें, उसको बिल्कुल क्लीन रखना है, पानी की एक ड्रॉप भी नहीं होनी चाहिए। अगर पानी की एक भी ड्रॉप हुई तो ये कॉन्सेंट्रेट सारा का सारा ख़राब हो जाएगा, इतने महीने नहीं चल पाएगा। तो ये सारा कॉन्सेंट्रेट हम इस बोतल में डाल देंगे और इसकी मैं पॉप्सिकल्स भी आपको बना के दिखाऊंगी। और ये इंस्टेंट अब बस आपने बना लिया इसको, अब महीनों की छुट्टी, मतलब पूरी गर्मियाँ जब भी आपका दिल चाहे ठंडे चिल्ड पानी में या फिर सोडे में भी आप इसको बस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, उसको मिक्स करें और पिएँ और घर वालों को पिलाएं। कुछ चीनी ना घोलनी पड़ेगी, कुछ भी करना नहीं पड़ेगा आपको। और पॉप्सिकल्स भी बनाने में बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी। उसको बनाने का तरीका भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन उससे पहले Aam Panna की प्रॉपर रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि Aam Panna हम बनाएंगे कैसे। अब हमने बोतल में से थोड़ा सा ये स्क्वाश हमारा लेना है कॉन्सेंट्रेट Aam Panna का, और जितना आपका टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चाहें तो डाल सकते हैं। 1 to 2 table spoon एक गिलास के लिए काफ़ी होता है। उसमें आइस क्यूब्स डालें, उसके बाद ठंडा चिल्ड पानी डालें या फिर आप चाहें तो इसमें सोडा भी डाल सकते हैं और अपना Aam Panna इंजॉय कर सकते हैं। बस इसको मिक्स करें और आपका Aam Panna इंस्टेंटली रेडी है। बस एक बार की मेहनत है, उसके बाद पूरी गर्मियाँ मज़े ही करें आप, कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी मेहमान आए या फिर आपके बच्चे स्कूल ट्यूशन से थके हुए आए तो थोड़ी देर बाद, धूप से फ़ौरन आने के बाद नहीं, कुछ देर बाद आप उनको ये रिफ़्रेशिंग और यम्मी ड्रिंक बना के दें, आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे और आपका काम भी आसान हो जाएगा। आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी इसको बनाने के लिए। अच्छा, मैंने आपको बताया कि चीनी और मसाले वगैरह अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम भी कर सकते हैं। मिर्चें मैंने जो अभी पिसी हुई काली मिर्च इसमें डाली है वो बहुत ही मतलब उसका टेस्ट इसमें पता नहीं चलता। अगर आप बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो वो मिर्ची आप डाल दें, पता नहीं चलता, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। तो ये आपके साथ मैंने शरबत की, केरी की शरबत की, Aam Panna की रेसिपी शेयर कर दी। अब पॉप्सिकल की तरफ चलते हैं। तो पॉप्सिकल्स के लिए क्या करना है कि मैंने यहाँ पर आइसक्रीम मोल्ड ले लिया है, उसमें मैंने क्या किया है, ये स्क्वाश केरी का जो मैंने बनाया था ये डाला है और उसमें ठंडा पानी आप डाल दें, चाहें तो सोडा भी आप इसमें डाल सकते हैं। बस इसको अच्छे से मिक्स करें। उसके बाद ये चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है, मैंने आपके साथ शेयर की थी केरी की जेली की रेसिपी, ये बस वही जेली है, उसको मैंने बस इस तरह से छोटा छोटा सा चॉप कर लिया है। इसके चंक्स कुल्फी में बहुत ही अच्छे लगते हैं, मेरे पास रखी हुई थी तो मैंने कहा कि क्यों स्किप करूँ। तो ये देखें केरी की जेली की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की थी, वही जेली है।
उसको इस तरह से मैंने छोटे छोटे चंक्स में कट कर लिया है और इस पॉप्सिकल्स मोल्ड में मैं डाल दूंगी, ये खुद ही नीचे बैठ जाएंगी ये जेलियाँ। और उसको बस आप बंद करें और इसको 7 से 8 घंटे तक फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लें। अच्छा, अगर आपके पास ये आइसक्रीम मोल्ड नहीं है तो आप क्या करें, कोई भी गिलास ले सकते हैं, डिस्पोजेबल कप वगैरह आप ले लें, उसमें भी आप ये बना सकते हैं और चम्मच वगैरह उल्टा करके रख सकते हैं। या आपके पास पॉप्सिकल स्टिक्स हैं तो वो इंसर्ट करके बस फ्रीज़र में 7 से 8 घंटे तक फ्रीज़ कर लें। ये देखिए हमारी पॉप्सिकल बिल्कुल अच्छे से फ्रीज़ हो गई। इसको निकालेंगे इस तरह से, बिल्कुल भी नहीं। इसको निकालने का सही तरीका ये है कि आप किसी भी बॉल वगैरह में पानी लें, जो नॉर्मली घर में पानी होता है बस वही पानी लेना, ठंडा या गर्म पानी की ज़रूरत नहीं है। उसके अंदर आप इस मोल्ड को डिप करें। अगर आपके पास गिलास या डिस्पोजेबल कप वगैरह है तो वो भी डिप करें। इससे ये होगा कि पॉप्सिकल्स मोल्ड की साइड्स अच्छे से इजीली छोड़ देगा और डिमोल्ड हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखें इस तरह से आप इसको थोड़ा सा रोटेट करें, ऊपर की तरफ खींचें और ये देखें आपकी कुल्फ़ी बिना टूटे फूटे आराम से बाहर आ गई है। ये भी बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। अगर आपके बच्चे ये शरबत ना पीना पसंद करें तो आप इस तरह से पॉप्सिकल्स बना के भी उन्हें दे सकते हैं। बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी ये पॉप्सिकल्स, बच्चे बड़े सभी इसके शौकीन होते हैं। और अगर पॉप्सिकल्स और कुल्फ़ी अगर रिफ़्रेशिंग हो और मज़ेदार भी हो तो क्या ही बात है। तो ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ये जो केरी की रेसिपी है, केरी की जेली की रेसिपी मतलब, तो वो आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं। मैंने आम पापड़ भी आपको केरी पापड़ बनाना सिखाया था, उसके अलावा ये जेली की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की थी, तो दोनों रेसिपीज़ आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगी।
तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।